Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं पेटीकोट की मोहरी बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए, यहाँ मैं पेटीकोट की पूरी स्टिचिंग कर चुकी हूँ, नीचे का सिर्फ मोहरी बनाना है। तो सबसे पहले नीचे वाले कपड़े को कटिंग करके बराबर कर लेना है, यानी कि घेर का जो कपड़ा है उसको कटिंग करना है और एक बराबर कर लेना है। जो भी बड़ा कपड़ा दिख रहा है उसको कटिंग करके निकाल देना है। बराबर करने के बाद देखिए, अब हम इसको वन लेयर में कर लेंगे और वन लेयर में करने के बाद दो बार हम फोल्ड करके फिर सिलाई लगाते हैं मोहरी के लिए। तो यहाँ मैं कपड़े को दो बार फोल्ड कर ली हूँ एक बराबर। आप जितना भी मार्जिन के लिए कपड़ा रखे हैं, वन इंच या टू इंच, अगर टू इंच है तो वन वन इंच दो बार फोल्ड कर लीजिएगा और वन इंच है तो हाफ हाफ इंच दो बार फोल्ड कर लीजिएगा। तो इस तरीके से दो बार कपड़े को फोल्ड करते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अच्छे से बराबर में कपड़े को फोल्ड करना है। थोड़ा सा नीचे घेर रहता है, राउंड में रहता है तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन आराम से धीरे धीरे फोल्ड करते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अगर आपसे सिलाई नहीं लग पा रहा है बराबर तो पहले फोल्ड करके और एक बार आप आयरन कर लीजिएगा। आयरन करने से कपड़ा एक जगह फिक्स हो जाएगा, उसके बाद से आप सिलाई लगाइएगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ इस तरीके से मैं दो बार कपड़े को फोल्ड करते हुए एकदम किनारे किनारे ऊपर के साइड में सिलाई लगा रही हूँ। देखिए, जहाँ से फोल्ड हो रहा है वहीं ऊपर एकदम किनारे किनारे फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेना है। कपड़े को एक बराबर फोल्ड करना है ताकि नीचे से उसकी गोलाई अच्छी लगे और फिनिशिंग भी अच्छी लगे। तो यहाँ मैं दो बार कपड़े को फोल्ड करके मैं पूरे घेर में मैं सिलाई लगा रही हूँ। ऊपर का सिलाई मैं लगा ली हूँ। ये सिलाई लगाने के बाद अब एक सिलाई हमको नीचे लगाना है, एकदम नीचे नीचे किनारे किनारे सिलाई लगाना है। जैसे ऊपर एकदम किनारे सिलाई लगाया गया है, सेम उसी तरीके से नीचे एकदम किनारे किनारे सिलाई लगा लेना है। तो ये सिलाई मैं पेटीकोट का जो सीधा वाला साइड है उधर के साइड से मैं लगा रही हूँ। तो देखिए, इस तरीके से एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है। सिलाई बाहर के साइड भी ना जाए, ना ज़्यादा ऊपर के साइड आए। फिनिशिंग के साथ हम थोड़ा सा आराम से एकदम किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो एक सिलाई ऊपर और एक सिलाई नीचे, यहाँ दो सिलाई हो गई है मोहरी पर। अब ये सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हम एकदम सेंटर में लगाएंगे, यानी कि दोनों सिलाई के बीच में हम एक सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड बराबर जगह छोड़ना है। देखिए इस तरीके से ऊपर और नीचे दोनों एक बराबर होना चाहिए और फिर बीच में हम एकदम सेंटर में पूरे घेर में हम सिलाई लगा लेंगे।
मोहरी पर डिज़ाइन बनाने से पेटीकोट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ मैं बीच में भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब ये सिलाई लगाने के बाद देखिए यहाँ मैं चौक से मैं निशान बना रही हूँ। इस तरीके से जीग जॉग जैसा यहाँ निशान बना लेना है। ये निशान जैसे मैं बना रही हूँ, इस तरह बिना निशान लगाए भी बहुत लोग सिलाई लगा सकते हैं। अगर आप भी अगर लगा सकते हैं तो लगा लीजिएगा। अगर अगर ऐसा सिलाई लगाना नहीं आ रहा है तो इस तरीके से पहले चौक से निशान बना लेना है। देखिए थोड़ा सा छोटा भी बना सकते हैं या फिर थोड़ा सा इसे बड़ा भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैं चौक से मैं निशान बना ली हूँ। अब इसी निशान पर सिलाई करना है। तो देखिए इस तरीके से सिलाई करना है। आप चाहें तो लगातार सिलाई कर लेंगे या फिर अगर लगातार सिलाई नहीं हो पा रही है तो बीच में रुक रुक कर सिलाई करिएगा। देखिए यहाँ कॉर्नर पे थोड़ा सा उठाना है सुई को, फिर रखते हुए फिर कॉर्नर पे उठा लेना है। ठीक है, इस तरीके से अगर आपको सिलाई करना नहीं आ रहा है तो बीच में रोक रोक करके आप सिलाई लगा लीजिएगा। निशान के ऊपर सिलाई लगा लेना है। देखिए इसके बाद जो निशान मैं लगाई हूँ उसके बाद से मैं बिना निशान का मैं सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से इस तरीके से मैं सिलाई लगा रही हूँ। थोड़ा सा फास्ट करके मैं आपको दिखा दे रही हूँ। अगर आपको सिलाई लगाना नहीं आ रहा है तो आप पूरे घेर में चौक से निशान बना लीजिएगा, फिर सिलाई लगाइएगा। मैं यहाँ बिना निशान का ही मैं सिलाई लगा ली हूँ पूरे घेर में। अब ऊपर का सिलाई लगाने के बाद देखिए, बीच में जो सिलाई लगा था उसके सिर्फ ऊपर वाले भाग में मैं सिलाई लगाई हूँ। अब नीचे वाले भाग में भी इस तरीके से सिलाई लगाना है निशान के ऊपर। अच्छे से कॉर्नर को मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे ताकि फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आए। कॉर्नर को कॉर्नर से अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद से देखिए, बाद में जो मैं सिलाई लगाई हूँ उसमें भी मैं कॉर्नर से कॉर्नर में मिलाते हुए पूरे घेर में मैं सिलाई लगा ले रही हूँ। तो इसी तरीके से पूरे घेर में सिलाई लगा लेना है। तो ये पेटीकोट का जो मोहरी है ये डिजाइन वाला बन गया है। देखिए इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आई है और ऐसा मोहरी बनाने से पेटीकोट का लुक और ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए उल्टा वाले साइड से भी इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी लग रही है और सीधा वाले साइड से भी फिनिशिंग अच्छी लग रही है। तो इसी तरीके से हम पेटीकोट का मोहरी बनाते हैं। अगर आपको पेटीकोट की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप उस वीडियो को देखकर बहुत ही आसान तरीके से पेटीकोट बना सकते हैं। आज का अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.